Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 12.3 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। When a is equal to 0, b is equal to minus one. अगर a की जगह 0 है और b की जगह माइनस वन है, find the value of the given expressions. तो ये जो एक्सप्रेशंस आपको दी हुई हैं इनकी वैल्यू बताइए। चलिए फर्स्ट एक्सप्रेशन से शुरू करते हैं। पहली है two a plus two b. तो ये two a plus two b, two का टू लिखा मैंने यहाँ पे और ए की जगह पे पुट करना है ज़ीरो। तो यहाँ ब्रैकेट लगा के ये मैंने ए की जगह बनाई, यहाँ पे ज़ीरो पुट करूँगा। प्लस का प्लस, टू का टू, ये बी की जगह बनाई और बी की जगह रखना है माइनस वन। अब इसे सिंप्लीफाई कर देते हैं। टू जीरो जार हो गया है ज़ीरो, यहाँ पे प्लस और माइनस, प्लस माइनस मल्टीप्लाई होंगे, प्लस माइनस माइनस हो जाता है और टू वन जार टू हो गया। अब ज़ीरो माइनस टू, ये माइनस टू ही हो गया। तो इस एक्सप्रेशन का आंसर हुआ माइनस टू। सेकंड देखिए, two a square plus b square plus one. तो टू का टू लिख लिया मैंने, ये ए की जगह बनाई और ए की जगह ज़ीरो पुट करना है और इसके ऊपर स्क्वायर भी लगा हुआ है। प्लस का प्लस, ये मैंने बी की जगह बनाई, बी की जगह माइनस वन पुट करना है और इसके ऊपर स्क्वायर भी लगा हुआ है। आगे plus one as it is copy. अब सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पे टू की मल्टीप्लाई ज़ीरो के स्क्वायर से होती है, तो ज़ीरो का स्क्वायर तो ज़ीरो ही होगा और टू ज़ीरो ज़ार ज़ीरो होगा। ज़ीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई कर ले आपका आंसर ज़ीरो ही आएगा। तो ये तो सारा ज़ीरो ही हो गया है। आगे यहाँ पे प्लस का प्लस, इसे मैं दो बार खोल के दिखा देता हूँ आपको, माइनस वन और माइनस वन, स्क्वायर है तो दो बार खोल लिया, प्लस वन। अब माइनस और माइनस प्लस बन जाएगा और वन वन ज़ार वन हो गया, प्लस वन। ये ज़ीरो पहले से ही है तो वन में वन जोड़ दिया तो फाइनली आंसर ये टू आ गया। चलिए इसका थर्ड पार्ट देखिए। थर्ड पार्ट के अंदर एक्सप्रेशन है two a square b plus two a b square plus a b. यहाँ ए और बी की जगह पे ज़ीरो और माइनस वन भरना है। तो मैंने टू का टू ले लिया, ये ए की जगह बनाई और ए की जगह ज़ीरो पुट करना है, इसके ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है, ए के ऊपर स्क्वायर लगा है, ध्यान देना, तो ए की वैल्यू के ऊपर स्क्वायर लगेगा। और ये बी है, ये मैंने इसी के साथ में चिपकती हुई बी की जगह बनाई और बी की जगह माइनस वन भरना है, तो यहाँ माइनस वन मैंने भर दिया। अगली पे चलते हैं, ये प्लस का प्लस, ये टू का टू, ये मैंने ए की जगह बनाई, ए की जगह पे ज़ीरो भरना है तो यहाँ ज़ीरो लिखा। ये मैंने बी की जगह बनाई, बी की जगह माइनस वन भरना है और बी के ऊपर स्क्वायर है तो इस वैल्यू के ऊपर स्क्वायर लगाना है आपको।
आगे प्लस का प्लस, ये ए की जगह बनाई, ए की जगह ज़ीरो है और बी की जगह ये बनाई, बी की जगह माइनस वन है। अब इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए ये जो पहली टर्म आपको दिख रही है यहाँ से यहाँ तक, इसमें ज़ीरो आ रहा है और ज़ीरो किसी के भी साथ हो मल्टीप्लाई में, आगे पीछे कहीं भी हो, वो सबको ज़ीरो ही बना देता है। तो इसको पूरा डिटेल में सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट ज़ीरो लिख सकते हैं। इसी तरह से इस अगली टर्म में भी आप देख रहे हैं कि ज़ीरो आ रहा है मल्टीप्लाई में, तो ये सबको ज़ीरो ही बना देगा, तो ये भी ज़ीरो ही हो गया है। आगे देखते हैं तो यहाँ भी ज़ीरो मल्टीप्लाई माइनस वन हो रहा है, तो ज़ीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करें तो आंसर तो ज़ीरो ही आएगा। तो ये तीनों टर्म का आंसर जो है ज़ीरो ही आ गया है और ज़ीरोज़ में ज़ीरो प्लस करने से फाइनली भी ज़ीरो ही आंसर आया, तो इसका आंसर ज़ीरो हो गया। चलिए फोर्थ एक्सप्रेशन देखिए, A square plus A B plus two. ये ए स्क्वायर है तो ये मैं ए की जगह बनाता हूँ और ए की जगह पुट करना है ज़ीरो और इसके ऊपर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया, प्लस का प्लस, ये मैं ए की जगह बना रहा हूँ, यहाँ पे ज़ीरो पुट करना है, ये मैंने बी की जगह बनाई, यहाँ माइनस वन पुट करना है, प्लस का प्लस और टू का two as it is copy. Zero का स्क्वायर क्या होगा, ज़ीरो को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ही होगा। आगे प्लस का प्लस, ज़ीरो माइनस वन ज़ार, अब ज़ीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करो वो तो ज़ीरो ही होगा, तो ये ज़ीरो ही हो गया है। अब यहाँ पे मैं माइनस नहीं लगा रहा क्योंकि ज़ीरो ना तो प्लस होता है ना माइनस होता है, वो कोई साइन लगाओ आप उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे प्लस का प्लस और ये टू का टू, तो ज़ीरो ज़ीरो प्लस टू, तो ये टोटल टू ही हो गया है, तो इसका आंसर हुआ टू। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।